नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है shivay astrologer में। तो आज हमारी चर्चा का विषय है कि जो वृषभ लगन के जो लोग हैं उनके ऊपर राहु का जो परिवर्तन हो रहा है सात मार्च दो हज़ार उन्नीस को, तो वो किस तरह का अच्छा बुरा परिणाम देगा, उन सब विषयों के ऊपर चर्चा करेंगे हम इस वीडियो में। साथ में अगर आप राहु से संबंधित कि गोचर में राहु कैसा परिणाम देगा, कब देगा और इसको कैसे फलित करते हैं, कैसे हम गोचर को सीखते हैं, तो उन सब चीज़ों के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था कि राहु का गोचर को लेके, जो आपके स्क्रीन पे आपके आ रहा होगा, आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। साथ में उसका जो लिंक है वो आपको इसके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिससे कि आप वो वीडियो आसानी से देख सकते हैं। तो ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप इसको जरूर देखें। उसको देखने के बाद आपको ये पता चल जाएगा कि जो राहु का गोचर सात मार्च को हो रहा है जन्म कुंडली में, मेरी जन्म कुंडली में, यानी अगर मेरी वृषभ लगन की जन्म कुंडली है तो तो राहु मुझे कब परिणाम देगा, यानी सात मार्च के दिन देगा, नौ मार्च को देगा, या फिर अगस्त में देगा, जुलाई में देगा, या फिर दो हज़ार बीस में देगा। क्योंकि राहु यहाँ पे अठारह महीने रहेगा, तो जरूरी नहीं है कि राहु आपको कल ही परिणाम दे दे या फिर उसके बाद दे। तो ये आपको समझने की जरूरत है। तो उसको समझने के लिए आप इस वीडियो को देख सकते हो, जिसमें आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। और इसके अलावा मैं आपको कुछ आइडिया इसमें भी दे देता हूँ। देखिए, राहु का गोचर आपके जो वृषभ लगन की जन्म कुंडली के अंदर सेकंड हाउस में होगा, तो आप ये देखें कि अगर आपके सेकंड भाव में यानी मिथुन राशि में कोई भी ग्रह बैठा है और वो ग्रह राहु के आने के कारण गोचर से संबंध बनाएगा। जैसे मान लीजिए कि ये आपकी जन्म कुंडली है, जैसे ये तो नवमांश कुंडली है, लेकिन उदाहरण के तौर पर बताता हूँ, जैसे ये आपकी जन्म कुंडली है और यहाँ पे राहु और चंद्रमा जो है वो मिथुन राशि में विराजमान है। तो जैसे ही राहु मिथुन राशि में आ रहा है तो दोनों ग्रहों से राशि संबंध बना रहा है। तो राशि संबंध जैसे ही बनेगा तो आप ये मानिए कि अब आपको गोचर के परिणाम मिलने शुरू होंगे। लेकिन कब मिलेंगे वो डिपेंड करता है हमारी जन्म कुंडली के ग्रहों की डिग्री से। कि मान लीजिए आपका जो जन्म कुंडली का जो राहु है वो आपका अगर बीस डिग्री का है तो गोचर का राहु उनतीस डिग्री का है, तो गोचर को राहु को डिग्री घटते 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 जिस दिन वो अठारह से डिग्री से या फिर यह मानिए कि सत्रह डिग्री से लेके और तेईस डिग्री के अंतराल में रहेगा, यानी कि राहु यहाँ पे उनतीस से घटते घटते तेईस डिग्री तक आ जाएगा, वहां पे आपको संबंध बनेगा और वहां से आपको परिणाम मिलना शुरू हो जाएगा। तो उदाहरण के तौर पे अगर राहु मान लीजिए कि तेईस डिग्री पे आ रहा है गोचर में, वो अप्रैल में या जून जुलाई में आ रहा है, तो आपको परिणाम जून जुलाई से मिलेंगे, न कि सात मार्च दो हज़ार उन्नीस से मिलेंगे। तो इसी प्रकार आप उसको फलित कर सकते हैं। तो उसके लिए आप मेरा ये जो पहले वाला वीडियो है उसको देखें तो आपको बहुत अच्छा आइडिया हो जाएगा। अब हम चर्चा करते हैं कि राहु जो है वो एक सेपरेटिव प्लेनेट है, अलगाववादी प्लेनेट माना गया है, पापी प्लेनेट है, क्रूर प्लेनेट है। लेकिन मिथुन राशि में राहु जो है उच्च का होता है, तो वो अपने अच्छे परिणामों के लिए जाना जाएगा। अब आपको अगर अपनी जन्म कुंडली में देखना है कि मेरा राहु अच्छा परिणाम देगा या बुरा परिणाम देगा, तो उसको समझने के लिए आप ये देखें कि मेरा राहु मिथुन राशि में आ रहा है, तो मिथुन राशि का मालिक है बुध, तो ये डिपेंड करेगा राहु बुध के ऊपर, यानी कि राहु का जो गोचर है वो डिपेंड बुध पे कर रहा है कि बुध जहां पे बैठा होगा उससे संबंधित आपको परिणाम मिलेगा। यानी कि अगर हम इसको जन्म कुंडली मानते हैं तो राहु जो है वो मिथुन राशि में बैठा है और मिथुन राशि का मालिक जो है वो ग्यारहवें घर में विराजमान है, यानी कि ग्यारहवां घर अच्छा माना गया है। यहाँ पे बुध नीच का जरूर है लेकिन ग्यारहवां घर अच्छा है, तो इसका मतलब है कि राहु यहाँ पे लाभ से संबंध बना रहा है तो कुछ पॉजिटिव रिजल्ट ही देगा, यानी दूसरे घर का संबंध ग्यारहवें घर से, तो आपको धन में बहुत अच्छा लाभ देगा। अकारण ही आपको धन कमाने के योग मिल जाएंगे, अच्छा इनकम आना शुरू हो जाएगा। घर में घर में जो आपकी सेविंग्स है वो बढ़ जाएगी, अचानक जो है वो खर्चे कम हो जाएंगे और बहुत अच्छा लाभ मिलना शुरू हो जाएगा, क्योंकि सेकंड हाउस का संबंध लाभ भाव से हुआ। तो ये डिपेंड करेगा बुध पे। बुध अगर बारहवें घर में बैठा है तो आपको अनएक्सपेक्टेड खर्चे आएंगे, आपको जो है बहुत सारी पीड़ा होनी शुरू हो जाएगी, वाणी में दिक्कत आएगी, कहीं ना कहीं वाणी ऐसी गलत हो जाएगी जिससे कि हमारे लड़ाई झगड़े के और खर्चे होने के योग आ जाएंगे। वो सब चीजों को आपको देखना पड़ेगा। और उसके बाद राहु डिपेंड करता है पुनर्वसु नक्षत्र में। पुनर्वसु नक्षत्र गुरु महाराज का है। अगर गुरु महाराज भी आपकी जन्म कुंडली में अच्छे बैठे हैं, जैसे कि उदाहरण के तौर पर यहाँ पे इस जन्म कुंडली में गुरु महाराज जो है वो सप्तम भाव में बैठे हैं, तो दूसरे भाव का संबंध सातवें से और सातवें का ग्यारहवें से, तो ये मान लीजिए जिसकी ये जन्म कुंडली है उसकी अगर राहु एक्टिवेट हो रहा है अपने डिग्री वाइज, तो आपको राहु का जैसे ही गोचर मार्च में हुआ तो आपको ये माने कि मार्च के अंतिम तक उसके शादी के योग बन जाएंगे और उसकी शादी भी हो जाएगी, क्योंकि दूसरे घर का संबंध सातवें से और ग्यारहवें से बना तो हंड्रेड एंड वन परसेंट शादी के योग बन रहे हैं। शादी में अगर कोई भी रुकावट आ रही है तो वो एकदम सॉल्व हो जाएगी। संतान प्राप्ति में कोई रुकावट है तो वो भी सॉल्व हो जाएगी। तो इस तरह के परिणाम राहु देंगे। अब अच्छे बुरे परिणाम आप अपनी जन्म कुंडली से देखिए कि मेरा राहु किस तरह के परिणाम देगा, यानी कि मेरा बुध और गुरु की अगर पोजीशन अच्छी है तो आपको राहु के परिणाम अच्छे मिलेंगे। अब राहु क्या क्या परिणाम दे सकता है, हम उन चीजों पे आइडिया लगाते हैं कि अगर अच्छे होंगे तो किस तरह के अच्छे होंगे, बुरे होंगे तो किस तरह के बुरे होंगे। तो सर्वप्रथम ये देखिए कि सेकंड हाउस किस चीज का है। सेकंड हाउस जो है वो हमारे शरीर में गले का है, गर्दन का है, जीभ का है और हमारी जो ठुड्डी है और दांत है उनका भी है। तो अगर राहु यहाँ पे पीड़ादायक है, अगर वो छठे और आठवें घर से संबंध बना रहा है, यानी कि वो हेल्थ से संबंधित डिजीज दे रहा है, तो आपको यहाँ पे कहीं ना कहीं गले से, गर्दन में, जीभ में कुछ ऐसी प्रॉब्लम या दांतों में कुछ ऐसी प्रॉब्लम आने के योग बनते हैं। और इसके अलावा ये जो है वो हमारे घर परिवार का है और हमारी जो संपत्ति है, यानी कि जो जहरात है, जमा किया हुआ धन है, पैसे है और शेयर्स हैं, बॉन्ड्स हैं, या जो भी हमारी जो इकट्ठी की हुई, स्वयं की इकट्ठी हुई पारिवारिक प्रॉपर्टी नहीं है, क्योंकि पारिवारिक प्रॉपर्टी जो है वो चतुर्थ भाव से आती है। तो यहाँ पे राहु देवता जो है वो सेकंड हाउस में अगर अच्छे हैं तो आपको यहाँ पे कुटुंबियों से प्रेम मिलेगा, आपको परिवार में वृद्धि होगी, कोई संतान हो सकती है, शादी हो सकती है। और अगर यहाँ पे बुरा है तो अपने परिवारजनों से लड़ाई, घर में तनाव का माहौल, पति पत्नी के बीच में लड़ाई, पिता पुत्र के बीच में लड़ाई, इस तरह के कोई भी तनाव के योग बन सकते हैं। और सेकंड हाउस जो है वो हमारे परिवार का है, तो अगर राहु यहाँ पे बैठा है तो राहु एक सेपरेटिव प्लेनेट है, अलगाववादी प्लेनेट है, तो राहु हमें यहाँ से अपने परिवार से दूर करेगा। तो यहाँ पे हम ये देख सकते हैं हमें विदेश जाने के योग बन सकते हैं, यानी परिवार से दूर जाने के और कमाने के भी योग बन सकते हैं। और अगर बच्चे हैं जो पढ़ते हैं तो उनके लिए राहु जो है वो उच्च का राहु उनकी स्मरण शक्ति को बहुत तेज कर सकता है, उनके ज्ञान को और बढ़ा सकता है और उनको बहुत अच्छे लाभ दे सकता है, क्योंकि राहु मिथुन राशि में आया है। मिथुन राशि जो है वो सेकंड हाउस में आ रही है, तो उसकी जो यानी बुध की जो दूसरी राशि है वो पंचम भाव में जा रही है। पंचम भाव जो है वो एजुकेशन में स्मार्टनेस का है, तो जातक जो है यानी कि जो स्टूडेंट हैं बहुत ज्यादा स्मार्ट हो जाएंगे, बहुत अच्छे परिणाम देंगे, पढ़ाई के अंदर बहुत इंटेलिजेंट हो जाएंगे और बहुत अच्छे लाभ देंगे। और जिन लोगों का राहु के साथ बुध कहीं अच्छा विराजमान है तो दूसरे घर का पांचवें से और पांचवें का ग्यारहवें से, दसवें से, नौवें से कहीं ना कहीं योग बन जाता है। और खास करके अगर आठवें से भी बन जाए तो जातक बहुत ज्यादा ही चतुर और बहुत ज्यादा ही चालाक हो जाएंगे। तो सेकेंड हाउस जो है वो इनकम का है, तो जातक की इनकम बढ़ेगी तो उसके कर्ज भी चुकेंगे और उसकी संतान को सम्मान मिलेगा, संतान के कामकाज में बढ़ोतरी होगी, संतान उच्च शिक्षा प्राप्त करेगा। साथ में अगर राहु यहाँ पे कहीं ना कहीं जुड़ा होता है बारहवें घर से या फिर आठवें घर से जुड़ जाए तो जातक को अपने जो पार्टनर है या फिर जो आप ये कहें कि जीवन साथी है तो उसके ऑपरेशन के, दुर्घटना के या फिर उसको हेल्थ से संबंधित इश्यू आ सकते हैं, क्योंकि बारहवें घर में जाना यानी कि खर्चे को दर्शाएगा। और सेकंड हाउस जो है परिवार का होता है, परिवार में पार्टनर का भी माना जाता है, क्योंकि ये अब आपका अपना परिवार है। अपना परिवार का मतलब है कि अगर कोई लड़का है तो उसकी पत्नी उसका परिवार माना गया है, उसके बच्चे उसके परिवार माने गए हैं। ये जो चतुर्थ भाव का जो परिवार है वो हमारे माता पिता का, हमारी भाई बहनों का, सबका मिला हुआ परिवार है। और ये जो परिवार है सेकंड हाउस वाला वो हमारा स्वयं का है, यानी हम, मैं, मेरी पत्नी, मेरे बच्चे, मेरी माता और पिता नहीं, वो बाद में हो जाएंगे जब मैं कमाने लग जाऊंगा। तो यहाँ पे सेकंड हाउस में जो राहु है यानी कि वो अगर कहीं ना कहीं आठवें से और बारहवें से जुड़ जाए तो आपके जातक के जो पार्टनर होगा, यानी अगर वो पति की कुंडली है तो पत्नी, और पत्नी, और अगर पत्नी की कुंडली है तो पति, उन दोनों को हेल्थ से संबंधित कुछ इश्यू आएंगे जिनका उनके ऊपर खर्चे का योग बनेगा। और इसके अलावा दूसरा भाव जो है वो खाने से संबंधित है। तो वृषभ लगन के जो भी जातक है उन लोगों को खाने से संबंधित चीज़ों में तीखा खाना और तामसिक खाना, इसमें हम नॉनवेज भी मान सकते हैं, शराब भी मान सकते हैं, और बहुत ज़्यादा ही जो तामसिक होता है जिसमें बहुत ज़्यादा गर्म मसाले पड़ते हैं और तेज़ तर्रार, इस तरह का खाना जो है बहुत अच्छा हजम भी होगा और उनको बहुत ज़्यादा पसंद भी आएगा। ये राहु जो है वो इन सब चीज़ों को दिखाता है, तो ये बहुत अच्छा योग दिखाता है राहु के गोचर। और इसके अलावा राहु देवता जो है मिथुन राशि में है और मिथुन राशि का मालिक चतुर्थ भाव में विराजमान हो जाए या फिर उसका नक्षत्र चतुर्थ भाव में आ जाए तो जातक जो है अपने घर में रसोई में कुछ ना कुछ तोड़ फोड़ जरूर करेगा। रसोई को इधर से उधर ला सकता है या फिर अपने घर में डाइनिंग टेबल नहीं ला सकता है या डाइनिंग टेबल को इधर से उधर हटा या बढ़ा सकता है। और इसके अलावा जो वृषभ लगन के जो जातक हैं उन लोगों को अपनी वाणी पे अच्छा कंट्रोल रखना चाहिए, मिथ्या वचन नहीं करने चाहिए और किसी भी तरह से झूठ फरेब में आके किसी भी मित्र के साथ गलत व्यवहार नहीं करना चाहिए और किसी भी लोगों की बातों में आके खुद भी गलत चीज़ों में नहीं उलझना चाहिए, क्योंकि राहु सेकंड हाउस में आ रहा है तो कहीं ना कहीं नीच जनों से यानी कि जो निम्न स्तर के कार्य करते हैं उनसे मित्रता बनाने के भी योग बना सकता है। धर्म कर्म में इच्छा नहीं रहती है राहु की, तो उसी प्रकार आदमी भी धर्म कर्म में इच्छा नहीं रखता है और लेट उठना, हर कार्य में डिले करना, कार्यों को अंतिम समय में करना, ये ये सब दिखाता है राहु का सेकंड भाव में गोचर करना। अगर राहु बुरा है तो फिर बुरा रिजल्ट देगा। ये डिपेंड करेगा आपकी जन्म कुंडली के बुध के ऊपर और गुरु के ऊपर, क्योंकि राहु यहाँ पे अपना रिजल्ट तभी दे पाएगा जब वो उसके एजेंट यानी कि उसके जो एजेंट हैं वो काम करेंगे। तो राहु जो है वो एजेंट है बुध का और गुरु का, क्योंकि उसके नक्षत्र और उसके राशि में बैठा है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है जिसको आप अच्छी तरह समझे। तो इस प्रकार राहु जो है वृषभ लगन में अच्छे परिणाम भी देता है, बुरे परिणाम भी देता है। वो डिपेंड आपकी जन्म कुंडली पे करता है, कब देगा वो डिग्री से आप अपने जन्म कुंडली पे देख सकते हो। तो इस इस तरह के परिणाम मिलेंगे, यानी कि खाने से संबंधित, परिवार से संबंधित और आपके एजुकेशन से संबंधित, और इसके अलावा जो है वो यहाँ पे संतान और शादी से संबंधित भी परिणाम अच्छे मिल सकते हैं, साथ में कर्ज चुकाने से संबंधित, तो ये सब जो परिणाम है वो मिल सकते हैं। और ये तो वृषभ लगन की जन्म कुंडली के लिए राहु के परिणाम थे। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो आप मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि इस यूट्यूब चैनल में मेरे बहुत सारे वीडियो हैं जो आपको इसी तरह से जन्म कुंडली के ऊपर फलित किए हुए हैं और सारे के सारे जो हैं वो इस तरह से प्रदर्शित किए हुए वीडियो हैं जो आपको बहुत अच्छा लाभ देंगे सीखने के लिए। तो आप मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो धन्यवाद दोस्तों।